Hello everyone, welcome to learning education. Learning education में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आज हम आपके लिए लाए हैं MP police constable 2017 के पेपर के solution. जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों, हाल ही में व्यापम द्वारा कैलेंडर जारी कर दिया गया है, जिसके अनुसार जनवरी से फरवरी में एग्जाम होने की संभावना है। इसके अंतर्गत हम आपको हमारे द्वारा पुराने पेपर के solution कराए जाएंगे, जिसमें सामान्य अध्ययन, करंट अफेयर को भी कवर किया जाएगा, साइंस और कंप्यूटर के क्वेश्चन को भी कवर किया जाएगा। इस वीडियो में हमने MP police previous paper 2017 के 20 अगस्त 2017 का पेपर को फर्स्ट पेपर को solution किया है। ऐसे ही हमने लगभग 50 पेपरों का टारगेट रखा है, जो कराए जाएंगे लगभग तीस से चालीस दिनों में। तो हमसे बने रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन को शुरू करने से पहले बता दूं कि आपको हर क्वेश्चन के लिए दो सेकंड दिया जाएगा, आपको उसमें उसका आंसर बताना होगा। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, क्षेत्र के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सबसे बड़ा महाद्वीप है? आपको दो सेकंड में बताना होगा। इसका राइट आंसर है एशिया। एशिया सबसे बड़ा महाद्वीप है, जिसके तहत भारत भी एशिया महाद्वीप में आता है। अगर छोटे महाद्वीप की बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा महाद्वीप है। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, जामनी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? आपके पास चार ऑप्शन है, जो चारों मध्य प्रदेश के जिले हैं। इनमें से आपको बताना है कि जामनी नदी का उद्गम कहाँ से होता है। इसका राइट आंसर होगा सागर। जी हाँ दोस्तों, सागर जामनी नदी का उद्गम स्थल है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपको बताना है किसी प्रदेश के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है। आपको बताना है कि राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है। इसका राइट आंसर है राष्ट्रपति। जी हाँ दोस्तों, राष्ट्रपति राज्यपाल की प्रत्येक राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति करता है। इसे देखा जाए तो संविधान के आर्टिकल 52 में इसका वर्णन किया गया है। चलिए अगले क्वेश्चन में पढ़ते हैं। किस पर्वत के तिब्बती नाम का अर्थ विश्व की देवी, विश्व की देवी माँ है? आपको बताना है किस पर्वत का नाम विश्व की देवी माँ है।
इसका राइट आंसर है माउंट गाडविन ऑस्टेन। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। आपको बताना है ख्याल गा, गायन के लिए विख्यात इंदौर घराने की स्थापना किसने की थी? इसका राइट आंसर होगा आमिर खान। जी हाँ दोस्तों, ख्याल गायन के लिए प्रसिद्ध इंदौर घराने से संबंधित है ये आमिर खान। वर्ष 2016 में खालिस्तान को दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इसका राइट आंसर है के विश्वनाथ विश्वनाथ के विश्वनाथ को 2016 का दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ये करंट का क्वेश्चन है, 2017 में पेपर हुआ था तो 2016 का पूछा गया है। ऐसे ही अब 21 में होने जा रहा है, इक्कीस बाईस में होगा पेपर, इसलिए आपको लगभग वन ईयर का पूरा करंट अफेयर याद करना होगा। अभी हाल में देखा जाए तो पचपनवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार रजनीकांत को दिया गया है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। आपको बताना है ताप्ती नदी का मूल है, ताप्ती नदी कहाँ से उद्गम होती है आपको बताना है इस क्वेश्चन में। इसमें मध्य प्रदेश के शहर दिए गए हैं। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों मुल्ताई। मुल्ताई ये बैतूल ज़िले में आता है, बैतूल ज़िले की एक तहसील है जहाँ से ताप्ती नदी के उद्गम स्थल होता है और ये अरब सागर में जाके गिरती है। यह पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाली दूसरी नदी है। सबसे पहली नदी नर्मदा है जो भी पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है। और इसकी लंबाई की बात की जाए तो 924 या 25 किलोमीटर है जहाँ तक कि इसकी लंबाई। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। बोरी वन्यजीव अभयारण्य किस जिले में है आपको बताना है। इसका राइट आंसर होगा होशंगाबाद। होशंगाबाद में बोरी वन्यजीव अभयारण्य है जहाँ पर सागौन के वृक्ष सागौन के वृक्ष ज़्यादा देखने को मिलते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सिस्टर नोविता निवेदिता के नाम से किसे जाना जाता है आपको बताना है। इसका राइट आंसर होगा मार्गरेट नोबल। ना मार्गरेट नोबल को।
सिस्टर निवेदिता के नाम से जाना जाता है। आपको बताना है नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है। इसका राइट आंसर होगा नरेंद्र मोदी। जी हाँ दोस्तों, जब भी यदि नीति आयोग की बात की जाए तो हमेशा नीति आयोग के अध्यक्ष भारत के प्रधानमंत्री होते हैं, ये हमें याद रखना चाहिए। चलिए अगले क्वेश्चन पे, ऑस्कर जीतने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? आपको बताना है कि ऑस्कर जीतने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन थे। इसका राइट आंसर होगा भानु अथिया। जी हाँ दोस्तों, भानु अथिया प्रथम भारतीय व्यक्ति थे जिन्हें ऑस्कर अवार्ड दिया गया था। ये गांधी के कस्टम डिजाइन किया था इन्होंने। वैसे इन्हें हाल ही में इनकी मृत्यु हो गई है अभी, तो ये क्वेश्चन आने की ज़्यादा संभावना है, इसे आप याद कर लीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ स्थित है? आपको बताना है। इसका राइट आंसर है देहरादून। देहरादून में राष्ट्रीय रक्षा अकादमी स्थित है। प्राचीन संगीत कला का विद्वान सदों से किन्हें कहा जाता है? विद्वान किसे किसे कहा जाता है? आपको बताना है प्राचीन संगीत कला का। इसका राइट आंसर होगा तानसेन। तानसेन को प्राचीन संगीत कला का विद्वान कहा जाता है। ये ग्वालियर घराने से बिलोंग है, करते हैं। ये वैसे तानसेन समारोह भी ग्वालियर में मनाया जाता है, मध्य प्रदेश के ग्वालियर में। अगला क्वेश्चन है, किसने अभिज्ञान शकुंतलम, कुमार संभव एवं रघु रघुवंशम जैसी प्रसिद्ध नाटक लिखे हैं? आपको बताना है। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों कालिदास। ये प्राचीन कवि माने जाते हैं। कालिदास ने ही अभिज्ञान शकुंतलम, कुमार संभव और रघुवंश जैसे नाटक लिखे हैं। चलिए अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। आपको बताना है राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है।
इसका राइट आंसर होगा चौबीस जनवरी। चौबीस जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। इसके उपलक्ष्य में ही अभी 2020 में, सॉरी 2021 में ही मध्य प्रदेश सरकार द्वारा राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर पंख अभियान पंख अभियान की शुरुआत की है। ऐसी योजना पूछे जाने की संभावना बनी रहती है। आपको बताना है भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे। इसमें भारत को पूछा गया है, भारत बता सकते हैं। इसका राइट आंसर होगा हीरालाल जे कनिया। जी हाँ दोस्तों, भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश हीरालाल जे कनिया थे। और मध्य प्रदेश के देखा जाए तो एम हिदायतुल्ला मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य न्यायाधीश बने थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको एक बता दूं कि अभी हम सॉरी दोस्तों आपको बता दूं कि हमारे द्वारा 19 अगस्त 2017 का solution अपलोड कर दिया गया है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर इसे देख सकते हैं या प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं इसे। अगला क्वेश्चन है, उत्तर पूर्व रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? आपके सारे मुख्यालय के नाम पता होने चाहिए और वो कहाँ स्थित है। इसका राइट आंसर होगा गोरखपुर। उत्तर पूर्वी रेलवे का मुख्यालय गोरखपुर में है, जो उत्तर प्रदेश में आता है। वैसे अभी अठारह रेलवे जोन है भारत में वर्तमान में। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको बताना है वंदे मातरम किन के द्वारा लिखा गया है। ये तो बहुत सा सिंपल से क्वेश्चन है दोस्तों, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं हम। इसका राइट आंसर होगा बंकिम चंद्र चटर्जी। बकम बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखे थे वंदे मातरम। राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस का एक सौ तीनवा सत्र आयोजित हुआ था, आपको बताना है कहाँ पर हुआ था। इसका राइट आंसर है मैसूर में। मैसूर में राष्ट्रीय कांग्रेस का एक सौ तीनवा सम्मेलन हुआ था। अब इसके बाद आप साइंस के क्वेश्चन आंसर को कवर किया गया है। चलिए देखते हैं आप साइंस के क्वेश्चन के। पहला क्वेश्चन है साइंस का, आपको बताना है विद्युत बल्ब का तंतु निम्न का बना होता है।
इसका राइट आंसर है टंगस्टन। टंगस्टन का बनना होता है विद्युत का जो तंतु होता है ऐसा। प्रयोगशाला में जीवाणु संवर्धन के लिए प्रयुक्त अग्र माध्यम का स्रोत है, आपको बताना है। इसका राइट आंसर है लाल शैवाल। अगला क्वेश्चन, वाहन के पहियों में खांचों का, खांचों को बनाया जाता है ताकि, ये चार ऑप्शन दिए उसमें से आपको बताना है कि किस लिए बनाए जाते हैं। वाहनों में देखा होगा अक्सर आपने कि वाहनों में जो खांचे टाइप के बने होते हैं वो किस के लिए बनाए जाते हैं। इसका राइट आंसर होगा घर्षण में वृद्धि हो, जैसे जैसे घूमता है तो घर्षण में वृद्धि होना होनी चाहिए, इसलिए खांचों को बनाया जाता है, वाहनों के पहिए में खांचे बनाए जाते हैं। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। ये रहा आपका क्वेश्चन, विलीन रूप से पाचित भोजन सी ओ टू और नाइट्रोजनी व्यर्थ के परिवहन का कार्य रुधिर के खालिस्तान द्वारा किया जाता है, आपको बताना है इसमें से। इसका राइट आंसर देखते हैं प्लाज्मा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। निम्न प्रदत्त सूची में से उस वस्तु का चयन करें जो प्राकृतिक संसाधन नहीं है। आपको बताना है कि इन चारों में से कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है। इसका राइट आंसर होगा बिजली। जी हाँ दोस्तों, बिजली प्राकृतिक संसाधन नहीं है। बाकी तीनों ऑप्शन, चाहे जल भी प्राकृतिक संसाधन है, वायु भी प्राकृतिक संसाधन है और मृदा भी प्राकृतिक संसाधन है, इसलिए इसका राइट आंसर होगा बिजली। चलिए अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। पट्टीदार पेशी के विषय में असत्य कथन को चुनिए। इसका राइट आंसर देखते हैं, अनैच्छिक आएगा इसका राइट आंसर। अगले क्वेश्चन में आते हैं। हृदय बना होता है, आपको बताना है इसमें से किससे मिलकर हृदय बना होता है। इसका राइट आंसर होगा पेशी ऊतक। जी हाँ दोस्तों, पेशी ऊतक से मिलकर ही बना होता है हृदय। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी एक यूकैरियोटिक कोशिका नहीं है? आपको बताना है कि इसमें से कौन सी यूकैरियोटिक कोशिका नहीं है। इसका राइट आंसर होगा जीवाणु। जीवाणु एक यूकैरियोटिक कोशिका नहीं है।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से सबसे बड़ी कोशिका चुनिए। आपको बताना है कि इसमें से सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है। तो इसका राइट आंसर होगा तंत्रिका तंत्र। जी हाँ दोस्तों, तंत्रिका तंत्र मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है। घरेलू फिटिंग में प्रयुक्त होने वाले सभी बिजली के तारों का तारों पर एक प्लास्टिक का कवर चढ़ाया होता है, क्योंकि प्लास्टिक होते हैं। आपको बताना है कि घरेलू में जो बिजली के तार के ऊपर जो प्लास्टिक होता है वो क्यों चढ़ाया जाता है। इसका राइट आंसर होगा क्योंकि विद्युत के कुचालक होते हैं प्लास्टिक, चाहे लकड़ी ले लो, प्लास्टिक ले लो, ये सभी विद्युत के कुचालक होते हैं, जिससे हमें करंट नहीं लगता है। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। नदी के किनारे खड़ा व्यक्ति अपने पानी में एक मछली देखता है, उसे मछली दिखेंगी, आपको बताना है। ये रहे चारों ऑप्शन। इसका राइट आंसर होगा मूल स्थिति से ठीक ऊपर। जब भी पानी में देखते हैं तो कोई वस्तु हमें ऊपर उठी हुई दिखाई देती है, अगर वास्तविक में पर वह ऊपर नहीं होती है। कौन सा यौगिक एक अम्ल नहीं है? आपको बताना है कि कौन सा एक अम्ल नहीं है। एच सी एल गैस, इसका राइट आंसर होगा H C L gas, M अम्ल नहीं है। अधिकांश जीवाश्म ईंधनों में होता है, आपको बताना है। इसका राइट आंसर होगा सेकेंड वाला स्वतः दहन, सॉरी त्वरित दहन होगा इसका आंसर। ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा घर्षण द्वारा आवेशित नहीं किया जा सकता है? इसका राइट आंसर होगा एक कॉपर रॉड। अगले क्वेश्चन आपके लिए, गुणसूत्र इनमें से स्थित होते हैं, आपको बताना है गुणसूत्र कहाँ स्थित होते हैं। इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड नाभिक। नाभिक में गुणसूत्र होते हैं, बाकी गलजिकाय में भी नहीं होते, रसधानी में भी नहीं, ना ही लवक में होते हैं।
तो फ्रेंड, कैसे लगा वीडियो? आपके, आप हमें सुझाव ज़रूर दीजिए और वीडियो अच्छा लगा तो शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, इसे अधिक से अधिक शेयर करें ताकि सभी लोगों के यहाँ मिल सके। और ये रहा आज का आपके लिए सवाल, आपको बताना है भारत के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है और किस क्रम के हैं, ये भी बताना है। आप इसे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और वीडियो को अभी तक के हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।